दोस्तों, जब भी ecommerce या ड्रॉप शिपिंग की बात आती है तो Shopify का नाम आता है, और जब Shopify का नाम आता है तो दिमाग में एक क्वेश्चन ये आता है कि जब Shopify पेड है तो हम वर्डप्रेस के साथ में काम क्यों नहीं करते हैं, हम वर्डप्रेस पे अपनी ecommerce website क्यों नहीं बनाते हैं। ये सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है माइंड में उन लोगों के जो कि बहुत कम इन्वेस्टमेंट के साथ बिजनेस करना चाहते हैं, एक एक रुपया बचा के चलते हैं, तो वो सोचते हैं कि हम Shopify को $29 की फ़ीस क्यों पे करें। तो आज इस वीडियो में आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिलेगा, पूरी डिटेल में मैं बताऊंगा कि Shopify से क्या बेनिफिट है, Shopify है क्या एक्चुअल में, और क्यों हम Shopify को यूज़ करते हैं। देर किस बात की, चलते हैं लैपटॉप पे और देख लेते हैं क्या है Shopify और क्यों हम इसको यूज़ करते हैं। तो हम आ चुके हैं Shopify की Website पे। यहाँ से आपको साइन अप करके 14 डेज़ का फ्री ट्रायल लेना है। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहाँ से साइन अप कर सकते हो। साइन अप कैसे करना है, कैसे स्टोर डिज़ाइन करना है, कैसे स्टोर क्रिएट करना है, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे अपकमिंग वीडियो में, मतलब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, पूरा बताऊंगा कि कैसे आप Shopify पे स्टोर बनाओगे, स्टेप बाय स्टेप पूरी चीज़ें ट्यूटोरियल होने वाली हैं। तो इस सीरीज़ से आप बने रहिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज़ है ये इंडियन ड्रॉप शिपिंग के लिए। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि हम Shopify यूज़ क्यों करते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा क्वेश्चन यही आता है दिमाग में कि वर्डप्रेस वूकॉमर्स फ्री है, खाली वहाँ पर होस्टिंग लगती है और डोमेन लगता है और उसके बाद कोई खर्चा नहीं आता, तब हम वर्डप्रेस को यूज़ क्यों नहीं करते हैं? क्या वो Shopify से बेस्ट है या Shopify उससे बेस्ट है? तो ये आपके ऊपर डिपेंड है। मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। मैंने ये वीडियो बना रखी है पहले ही कि वूकॉमर्स और वर्डप्रेस, आप इसको एक बार जाकर देख लो, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमें Shopify के प्लेटफॉर्म पे क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं एक्चुअल में, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें जो Shopify का पैनल है उसमें क्या मिलता है वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो में आपको वो सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। दोस्तों, मैंने आपके लिए Shopify का एक न्यू स्टोर ओपन कर दिया है। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि हमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी। देखो, होम है तो होम पे बहुत सारे सजेशन आपको देखने को मिलते हैं और लोकेशन वगैरह, डिलीवरी वगैरह, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने नोटिफिकेशन मिलते रहते हैं नॉर्मली, ठीक है। यहाँ आपकी जब सेल आना स्टार्ट हो जाती है तो यहाँ पर सेल नंबर और आपके आ, कितने सेशन हुए वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी। टुडे सेल में आपने मेरी वीडियोज़ में देखा ही होगा, तो स्क्रीनशॉट आप देखते हो यहाँ पर टुडे सेल आती है, क्या टॉप प्रोडक्ट है वो आता है, कौन से चैनल से आपने सेल की, सेल ब्रेकडाउन, सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ जाती है। उसके बाद चलते हैं ऑर्डर का हमें टैब मिलता है, तो ऑर्डर में जितने भी ऑर्डर होंगे डे के या फिर कंप्लीट ऑर्डर जितने भी होंगे वो आ जाएंगे, उनका स्टेटस आ जाए कि ऑर्डर पेंडिंग है, फुलफिल हो चुका है या नहीं, क्योंकि आप नॉर्मली स्क्रीनशॉट्स में देखते रहते हो। हमें मिलता है अबेंडेंट चेकआउट, मतलब जो ऑर्डर हमारे कंप्लीट नहीं कर पाए क्लाइंट, कस्टमर ने आया Website पे और ऑर्डर को मतलब वो प्लेस फुल्ली नहीं कर पाया, तो वो अबेंडेंट चेकआउट में चले जाते हैं।
देन प्रोडक्ट की टैब मिलती है, यहाँ से हम प्रोडक्ट ऐड करते हैं। ये आप देख सकते हो सारे प्रोडक्ट यहाँ पर काफ़ी सारे ऐड हो चुके हैं। तो इन्वेंट्री मैनेज कर सकते हो यहीं से ही आप, इन्वेंट्री ट्रांसफ़र कर सकते हो, कलेक्शन बना सकते हो और गिफ्ट कार्ड बना सकते हो। ठीक है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ मिलती है। देन है कस्टमर, जितने भी लोग आपकी Website से परचेज़ करेंगे वो आपके कस्टमर कहलाएंगे। उनकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन जो वो फुलफिल करेंगे at a time of placing order वो आपको यहाँ पर मिलेगी। कस्टमर मैनेजमेंट सिस्टम का बहुत अच्छा है। देन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जिसकी वजह से हम Shopify को प्रेफर करते हैं और, और वेबसाइटों को हम नहीं जाते हैं। देखो वैसे तो Shopify पे सारी चीज़ें ऐसी हैं कि हमें अगर दूसरी Website पे जाएं तो इतना ईजीली एक पेज पे नहीं मिलती, बट Shopify में हमें यहाँ पर मिल जाती हैं। एनालिटिक्स में हमें कंप्लीट डिटेल मिलती है। आज की अगर मैं रिपोर्ट देखना चाहता हूँ आज की मिल जाएगी, और फिल्टर लगा के हम कितने दिन की भी देख सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं यहाँ पर day wise, month wise, quarter wise. ठीक है, तो मैं टुडे पे ही क्लिक करता हूँ। सिर्फ आपको मैं अभी यहाँ पर हेडिंग्स बता रहा हूँ, अंडर उनके क्या क्या रिपोर्ट आने वाली होती है। ठीक है, जैसे टुडे सेल, टुडे की आपकी डेली की सेल मिल जाएगी, कितने सेशन हुए वो मिल जाएंगे, रिटर्निंग कस्टमर क्या है, क्या रेट चल रहा है उनका, वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। ऑनलाइन सेशन कितने हुए, एड टू कार्ट कितने हुए, रीच चेकआउट पे कितने पहुँचे, सेशन कन्वर्जन कितने हुए, कन्वर्ट कितने हुए, मतलब ठीक है। ये रिपोर्ट ईजिली कोई Website नहीं देती, कोई प्लेटफॉर्म नहीं देता है। अगर ये रिपोर्ट चाहिए थी तो आपको जिस प्लेटफॉर्म से मार्केटिंग कर रहे हो, गूगल, Facebook, वहाँ पर ये रिपोर्ट मिलती है। ठीक है, फिर एवरेज ऑर्डर वैल्यू आपकी कितनी रही वो आपको पता चल जाएगा। टोटल ऑर्डर कितने हुए वो यहाँ से पता चल जाएगा आपको। Top product by unit sold ये आपको यहाँ मिल जाएगा। ऑनलाइन सेशन बाय लोकेशन, किस लोकेशन से आपके ऑनलाइन सेशन हुए वो आपको पता चल जाएगा, किस डिवाइस से हुए वो पता चल जाएगा। सेशन बाय ट्रैफिक सोर्स, कौन से सोर्स से आपके पास ट्रैफिक आया। सेल बाय ट्रैफिक सोर्स और कौन से ट्रैफिक सोर्स से आपकी सेल जनरेट हुई ये आपको पता चल जाएगा। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा होता है आपकी जब आप बिजनेस करते हो ecommerce या ड्रॉप शिपिंग का, तो ये जो सारा डेटा ना, ये एनालिटिक्स इसका बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसी डेटा से आप रीटारगेटिंग करते हो, इसी डेटा से आप अपने फ्यूचर प्लान बनाते हो कि आपको सेल करना है, किस लोकेशन पे सेल करना है, ठीक है, किस एज ग्रुप को सेल करना है, कौन सी डिवाइस हमें प्रेफर करना चाहिए। जब आप कैंपेन करोगे, पेड कैंपेन चलाओगे, तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। फिर उसके बाद आपको पता चल जाएगा online session by social sources, मतलब Facebook, Instagram जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उनसे कितने आ, मतलब सेशन हुए और कहाँ कहाँ कितना, मतलब पर्टिकुलर किससे कितना हुआ, वो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। ठीक है, और उसके बाद है सेल बाय सोशल सोर्स, किस आ, मतलब Facebook से कितनी सेल हुई, Instagram से कितनी सेल हुई, गूगल से कितनी सेल हुई, तो वो आपको यहाँ से पता चल जाएगा। यूट्यूब से कितनी सेल हुई, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाएंगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको कौन से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ऐड चलाना है, मार्केटिंग कहाँ करनी है, इससे ये सारी चीज़ें पता चलती रहती हैं। टॉप लैंडिंग पेज, कौन से पेज पे ज़्यादा ऑडियंस आई है, सेल एट्रीब्यूट टू मार्केटिंग, ये आपको यहाँ पता चल जाएगा। टॉप रेफरल Website, मतलब आपने बैक लिंकिंग जो की है Website की, अगर आपने किसी Website पे अपनी Website की बैक लिंकिंग की है तो वहाँ से अगर ट्रैफिक जनरेट हो रहा है तो वो भी आपको पता है यहाँ से चल जाएगा। मतलब इन शॉर्ट गूगल एनालिटिक्स और ऑर्डर मैनेजमेंट सिस्टम, ये सारा निचोड़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। देन आप कोई भी रिपोर्ट यहाँ से आप जनरेट कर सकते हो, क्रिएट कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, आपको पता चल जाएगा कितना प्रॉफिट मार्जिन चल रहा है आपका, कस्टमर कितने आया आपके पास, सारी रिपोर्ट यहाँ से आप ले सकते हो। उसके बाद है लाइव सेशन, और आपको पता चल जाएगा रियल टाइम में आपके कितने विजिटर हैं, कितने टोटल सेशन हुए, कितने पेज व्यू हुए, क्या सेल है, टोटल सेल कितनी है, कितने ऑर्डर्स आए। उसके बाद है मार्केटिंग, तो आप यहाँ से ही Facebook को कनेक्ट करके, गूगल को कनेक्ट करके और स्नैपचैट को कनेक्ट करके मार्केटिंग कर सकते हो। इसमें इनबिल्ड ये फीचर दे रखा है कि आप यहाँ से ही डायरेक्ट अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मार्केटिंग कर सकते हो, कैंपेन बना सकते हो, मतलब पेड कैंपेन जो बनाते हो आप Facebook से, गूगल से, वो डायरेक्ट यहाँ से बना सकते हो। मैं बता देता हूँ आपको कौन कौन से प्लेटफॉर्म पे आप बना सकते हो। तो सबसे पहले है Facebook ऑडियंस बिल्ड कर सकते हो। यहाँ पर Facebook का जो नॉर्मल एड कैंपेन बनाते हैं पेड वाला, वो बना सकते हो। रीटारगेटिंग कर सकते हो, स्नैपचैट पे भी बना सकते हो ऐड, और यहाँ पर गूगल जब आप इंस्टॉल कर लोगे तो गूगल पे भी आप ऐड बना लोगे। और इसका सबसे अच्छा फीचर जो है वो फ्री है, ईमेल मार्केटिंग। आप इसके थ्रू ईमेल मार्केटिंग भी कर सकते हो। Shopify email 2500 free email per month, उसके बाद आपको चार्जेस लगेंगे, वो यहाँ पर मेंशन है, ठीक है। तो फ्री ईमेल मार्केटिंग है, बहुत अच्छी चीज़ है ये। फिर सोशल पोस्ट, आप अपने Facebook या फिर जो भी सोशल मीडिया आप यहाँ कनेक्ट करोगे वहाँ पर आप डायरेक्ट यहाँ से पोस्ट कर सकते हो, वो फ्री है। फिर एसएमएस मार्केटिंग भी कर सकते हो आप इसके थ्रू। और दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता दूँ, ये ईमेल मार्केटिंग और एसएमएस मार्केटिंग इसकी इनबिल्ड है, मतलब जब भी कस्टमर आपकी Website पे ऑर्डर करेगा, ऑर्डर प्लेस करेगा, तो उससे रिलेटेड उसको इन्फॉर्मेशन मेल मिलेगा, उससे रिलेटेड उसके पास एसएमएस जाएगा फ़ोन पे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको जो है ना कहीं और Website बनाओ तो ये सर्विस आपको लेना पड़ेंगे, तो यहाँ से ये सर्विस इनबिल्ड है, फ्री है आपके लिए। फिर है कैंपेन, आपको पूरा उसका एनालिटिक्स मिल जाएगा, कैंपेन कैसा परफॉर्म कर रहा है, क्या रिजल्ट है उसका, यहाँ से आपको पता चल जाएगा। तो ये कुछ ऑटोमेशन है जिससे आप अपना बिजनेस ग्रो कर सकते हो। अगर कोई एसएमएस मार्केटिंग करना चाहते हो अपना, मतलब अगर आपका अबेंडन चेकआउट है तो उसके लिए ऑटोमेशन काम में आता है ईमेल मार्केटिंग के थ्रू और एसएमएस मार्केटिंग के थ्रू। तो ये जो यहाँ पर मेंशन है साफ साफ, abandon checkout email by Shopify, मतलब आप अबेंडन चेकआउट जो है ना उनको मेल सेंड कर सकते हो टाइम एक टाइम पीरियड के बाद, और उनको ऑफ़र कर सकते हो, डिस्काउंट दे सकते हो ताकि वो आपसे प्रोडक्ट बाय कर लें, ठीक है, वो सेल में कन्वर्ट हो जाए। तो ये सारे फीचर थे, ये सारे ऑप्शन Shopify में हैं जिसको हम यूज़ करते हैं और बहुत ईजी है, कोई डिफ़िकल्टी नहीं है, एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको ये मिल जाते हैं, जो कि वर्डप्रेस में इतना ईजीली नहीं मिल पाते। हमें सारी एप्लीकेशन उसमें प्लगइन इंस्टॉल करना पड़ते हैं, पेड प्लगइन होते हैं और Website हैवी होती चली जाती है। यहाँ इससे Website पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि इसके इनबिल्ट फीचर हैं। और वहाँ पर हमें होस्टिंग लेना पड़ती है, होस्टिंग की स्पीड उस कंपनी पे डिपेंड करती है। यहाँ Shopify टेक्निकल सपोर्ट पूरा प्रोवाइड करता है, बैक एंड में वो ही टेक केयर करता है, स्पीड मेंटेन करके रखता है। तो जैसे ही आप online store पे क्लिक करोगे तो इस तरीके से आपको ये थीम का वो मिल जाएगा और यहाँ से आपको जो अच्छा फीचर इंट्रोड्यूस हो चुका है Shopify में, स्पीड स्कोर, मतलब आपकी जो पर्टिकुलर Website है वो क्या परफॉर्म कर रही है, उसकी स्पीड कैसी है, यहाँ से आपको ये भी पता चल जाएगा, आप उसकी भी रिपोर्ट चेक कर सकते हो। तो ये कुछ रीज़न है जिसकी वजह से हम Shopify यूज़ करते हैं, वर्डप्रेस यूज़ नहीं करते। ड्रैग एंड ड्रॉप है सब कुछ, बहुत ईजी है। जब मैं पूरा ट्यूटोरियल आपको बताऊंगा तो आपको खुद देख लोगे कि कितना ईजी है। कोई टेक्निकल सपोर्ट की इसके लिए ज़रूरत नहीं है, कोई टेक्निकल नॉलेज नहीं चाहिए। आप यहाँ से ईमेल मार्केटिंग कर सकते हो, एसएमएस मार्केटिंग कर सकते हो, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कवर कर सकते हो।
आई होप आपके समझ में आ चुका होगा कि Shopify क्यों इम्पोर्टेंट है। तो इसीलिए हम Shopify को यूज़ करते हैं क्योंकि बहुत सारी सर्विसेज हमें विदाउट एनी टेंशन मिल जाती हैं। सब ड्रैग एंड ड्रॉप हो जाता है, कुछ क्लिक करके स्टोर बना लिया जाता है, कोई टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, सब ग्राफिकल बेस है। बहुत ईजी से हम थीम इंस्टॉल कर सकते हैं, थीम को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, सारा ऑर्डर मैनेजमेंट सिस्टम बहुत अच्छा है, एनालिटिक्स हमें सारा मिल जाता है वहाँ पर, हमें जो रिपोर्ट हमें बिज़नेस के लिए चाहिए वो सारी रिपोर्ट्स मिल जाती हैं। इसीलिए हम Shopify ही प्रेफर करते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपकी समझ में आ चुका होगा कि Shopify क्यों इम्पोर्टेंट है ड्रॉप शिपिंग या ecommerce के लिए। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस इंफॉर्मेशन को शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके दिमाग में कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई करने की। अगर आप Instagram पे हैं मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं, वहाँ मैं एक्टिव रहता हूँ, वहाँ मुझे मैसेज करके कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।